हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का। नहीं, आज एक फैंटेसी प्रीव्यू की बात नहीं होगी क्योंकि आज हम डिस्कस करेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जो इम्पैक्ट करेगा आपके आगे की फैंटेसी लाइफ, वो है GST on online gaming. कैसे इस बात से फर्क पड़ेगा, क्या चेंजेस होंगे जब आप डिपॉजिट करोगे एंड कैसे आपको एडजस्ट करना है ताकि आप जीएसटी बचा पाओ। यही क्रूशियल चीजों को हम कवर करेंगे आगे इस वीडियो में। तो इंश्योर कि आप स्टार्ट टू एंड तक बने रहें एंड इंश्योर कि अगर आपको ये कंटेंट पसंद आए तो अपने दोस्तों के साथ लाइक करें, शेयर करें ताकि उन्हें भी ये इन्फॉर्मेशन एंड नॉलेज पहुंच पाए। एंड अगर आप नए हैं चैनल पे तो बेल आइकन जरूर हिट करिएगा। तो चलते हैं स्ट्रेट टू द टॉपिक कि कैसे ये डिपॉजिट पे फर्क पड़ेगा आपको। What is GST on online gaming? 28% जो आपका डिपॉजिट अमाउंट है will be charged as GST by the government. तो समझिए आज आपने रुपीज हंड्रेड अपने ऐप के वॉलेट में डिपॉजिट किए तो आपको मिलेंगे कितने? 78। एंड ये रूल लागू होगा फर्स्ट अक्टूबर 2023 से। तो क्या फर्क होगा? आज के टाइम में जब हम हंड्रेड रुपीज डिपॉजिट करते हैं हमें मिल जाते हैं पूरे हंड्रेड रुपीज, बट आगे जाते हुए अगर आप हंड्रेड रुपीज कोई भी अपने फैंटेसी वॉलेट में डिपॉजिट करेंगे तो आपको मिलेंगे सिर्फ 78। क्यों? क्योंकि 78 प्लस 28% is rupees hundred. And यही है सिंपल लॉजिक एंड सिंपल हिसाब की अब से ये जीएसटी आपको भरना पड़ेगा, यह है गवर्नमेंट। तो आगे जाते हुए जब भी आप हंड्रेड रुपीज डिपॉजिट करोगे आपको मिलेंगे सिर्फ 78 एंड फर्स्ट अक्टूबर से रूल हो जाएगा लागू, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो आप समझने की कोशिश करते हैं कि कैसे आप इस चीज को वर्क अराउंड कर सकते हो, क्योंकि ना कि आपको सिर्फ ये 28% जीएसटी भरना है, आपको जब प्रॉफिट होता है, जब आगे जाके आप कोई भी गेम्स में प्रॉफिट करते हो, not on your deposit amount but profit amount, समझिए मेरा सौ रुपीज का प्रॉफिट हुआ है, उस पर भी मुझे टीडीएस भरना पड़ेगा 30%। तो we will have to optimize our strategy कि क्या हिसाब से आप आगे जाते हुए फैंटेसी खेलोगे। तो यही हम आगे डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। तो stay tuned and remember to join us on Fantasy Cric Pro. वहां पे और भी कोई भी अपडेट्स होंगे regarding this topic, regarding fantasy, वो सब अपडेट्स आपको मिल जाएंगे ऑन टेलीग्राम एंड ट्विटर, तो वहां जुड़ना मत भूलिएगा। And how can we save ourselves from this GST, यही है इस वीडियो का की टॉपिक कि कैसे आप मैनूवर कर सकते हो अपने वॉलेट को टू इंश्योर कि आप ये जीएसटी ना भरो। तो पहले तो एकदम सिंपल चीज जो प्री जीएसटी एरा भी मैंने कहा था कि ज्यादा डिपॉजिट एंड विड्रॉयल आप ना करें तो बेहतर है। एंड क्यों? क्योंकि जब आप अभी आप बार बार जब भी डिपॉजिट करोगे आपको बार बार वो जीएसटी भरना पड़ेगा। तो कैसे आप ये डिपॉजिट अवॉइड कर सकते हो? एटलीस्ट एक 20 मैच का बैकअप आप अपने वॉलेट में रखिए जीएसटी के आने से पहले। कब आ रहा है जीएसटी? फर्स्ट अक्टूबर। तो फर्स्ट अक्टूबर से पहले जो भी बेस्ट ऑफर्स आपको जो भी ऐप्स पे मिल रहे हैं, जो भी ऐप आपको पसंद है, वहां पे आप 20 मैच का बैकअप रखिए। अब वैसे मैं ऐसे टाइप का इंसान हूँ जो 10 मैच का बैकअप रखता है अपने वॉलेट में, बट क्योंकि अब सिचुएशन ऐसा है कि डिपॉजिट करना नेक्स्ट टू अनअफोर्डेबल हो जाता है या बहुत मुश्किल हो जाता है with the amount of charges, मैं ये सजेस्ट करूंगा कि आप एटलीस्ट 20 मैच का बैकअप अपने वॉलेट में रखिए सेफ, एंड उसको आप बिल्कुल भी विड्रॉ मत करिए। तो समझिए आप पर गेम 100 रुपीज इन्वेस्ट करते हैं तो एटलीस्ट आप 2000 रुपए अपने वॉलेट में रखिए, ऐप की वॉलेट, जस्ट रिमेंबर दैट. ताकि वैसे क्या होता है फैंटेसी में आप ज्यादा से ज्यादा 4 गेम, 5 गेम, 6 गेम इन रो हार जाते हो, बट आई थिंक मेरा लंब, सबसे लंबा स्ट्रीक 6 गेम का है अब तक। तो वही हिसाब से आप सोचिए कि आप किस लिमिट तक जा सकते हैं, वही अपने बजट में आप डिपॉजिट करिए। तो मुझे लगता है कि सेफ्टी के हिसाब से even on the worst days and worst risk मेरे हिसाब से 20 मैच का बैकअप काफी है। दो करेंटली मैं अब तक 10 मैच के बैकअप पे चल रहा हूँ, बट now that GST आने वाला है, मैं ये प्रेफर करूंगा कि मेरे वॉलेट में थोड़े एक्स्ट्रा पैसे ही पड़े रहें rather than me withdrawing it. ये हुई पहली बात। दूसरी बात यह है कि आप विड्रॉ भी तभी करिए जब आपका वॉलेट का अमाउंट 30 मैच का बैकअप क्रॉस कर जाए। तो समझिए आज आपने खेला आप जीत गए, कल आपने खेला आप हार गए, फिर उसके बाद आप नेक्स्ट डे खेले वापस आप जीत गए। आप समझिए आप 3 या 4 मेंबर्स खेल रहे हैं एंड वो हिसाब से क्योंकि आप, आप 2 आउट ऑफ 3 जीते हैं या 2 आउट ऑफ 3 हारे, फिर भी आपका थोड़ा बहुत प्रॉफिट हो गया है। अब आप सोचोगे कि मैं प्रॉफिट कब विड्रॉ करूं, इमीडिएटली आप प्रॉफिट मत विड्रॉ करिए। समझिए आपके वॉलेट में जैसे इंसान के 100 पर मैच के हिसाब से 2000 है वॉलेट में, अब वो 2200 हो गए, तो क्या मुझे वो 200 अभी ही विड्रॉ कर देने चाहिए? नहीं, क्योंकि याद रखिए वो 200 भी जैसे आप विड्रॉ करोगे आपको उस पर भी टीडीएस भरना पड़ेगा, वो टी, क्योंकि वो आपका प्रॉफिट का अमाउंट है, तो प्रॉफिट के अमाउंट पे आपको टीडीएस भरना पड़ेगा। हेंस आप इंश्योर करिए कि आप उस पैसे को उतना लंबा खींच पाए कि जब आपका वॉलेट 3000 क्रॉस कर जाए तब आपको मन में पता हो कि ठीक है अब मेरे वॉलेट में 3200 रुपए हैं, मुझे पता है कि even on the worst days मैं 30 मैच इन रो तो नहीं हारूंगा, मैं तो 20 या 10 भी नहीं हारूंगा, बट मुझे अपनी सेफ्टी देखनी है कि मुझे वापस जीएसटी नहीं भरना है। तो वो हिसाब से आप सोचिएगा एंड आप 30 मैच का बैकअप, 20 मैच आप खुद डिपॉजिट करिए एंड फिर जैसे आप जीतते जाएं उसको 30 मैचेस तक बिल्डअप करिए। जैसे ही आपका 31, 32, 33 मैच जितना बैकअप है वॉलेट में, वो एक्स्ट्रा अमाउंट आप विड्रॉ करिए, तो वही हिसाब से आप जीएसटी से बच पाओगे। और कोई तरीका नहीं है इसको करने का। जब आपका वॉलेट खाली हो जाएगा आपको डिपॉजिट करके जीएसटी भरना ही पड़ेगा। That is the rule and यही गवर्नमेंट ने कहा है। अब हम देखते हैं कि कैसे आप कौन से ऐप्स पे ये जीएसटी बचा भी सकते हो। समझिए वो दिन आ भी गया कि आपका डिपॉजिट जीरो हो जाए, या आप कैसे वो बेस्ट ऑफर्स का फायदा उठा सकते हो।
तो दो ऐप्स हैं जो ऑलरेडी कह चुके हैं कि जीएसटी हम भरेंगे, जीएसटी यूजर को नहीं भरना पड़ेगा, वो है MyMaster11 और Exchange22। दोनों ऐप्स ने कहा है कि जीएसटी वही भरेंगे आपके डिपॉजिट्स पे, बट जैसे मैंने कहा आपको स्मार्ट रहना है, ये रूल कभी भी ये बदल सकती है, कह सकते हैं 10 या 15 दिन बाद कि अब हम जीएसटी नहीं भर पाएंगे। 28% एक बहुत बड़ा अमाउंट है। हेंस जो मैंने प्रीवियस स्लाइड में कहा वही सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि आपको जो अपने डिपॉजिट्स है फर्स्ट अक्टूबर के पहले रेडी रखने हैं। आपको किसी और पे रिलाई नहीं करना कि जीएसटी कोई और आपको भर के दे या ना भर के दे, वो आपका क्राइटेरिया नहीं होना चाहिए। बट एक चीज जिसका आपको पूरा फायदा उठाना चाहिए बिफोर फर्स्ट अक्टूबर इज कि सारे ऐप्स आपको अच्छे ऑफर्स देंगे कि आप आके एक अच्छा डिपॉजिट कर लो बिफोर फर्स्ट अक्टूबर, ताकि समझिए आज MyMaster11 कह रहा है कि मैं आपका जीएसटी भरूंगा 28%, बट अगर आप फर्स्ट अक्टूबर के पहले डिपॉजिट करेंगे उनका भी फायदा होगा एंड आपका भी। उनका कैसे? क्योंकि फिर उनको आपका जीएसटी नहीं भरना पड़ेगा, एंड आपका कैसे फायदा होगा? क्योंकि वो आपको एक अच्छा खासा ऑफर दे देंगे कि आप अच्छा डिपॉजिट करिए, आप instead of giving that money ahead to anyone else वो पैसा वो आपको वो बेनिफिट पास करेंगे। तो यहाँ आप देख सकते हो स्क्रीन पे 5% रियल कैश आपको देने को तैयार है वो, एंड एक iPhone 14 15 for the highest depositor, and for new users 20% real cash आपके पहले डिपॉजिट पे अप टू रुपीज थाउजेंड। तो इन टाइप के ऑफर्स पे आप अपनी नजर बनाए रखिए टिल द लास्ट डे। अब ये ऑफर आपको पसंद है तो आप अभी यूज कर सकते हो। जो ऐप है दोनों Exchange22 and MyMaster11 दोनों के लिंक्स वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, तो वहीं से जाके उठाइए एंड वहीं पे अपने डिपॉजिट करिए। एकदम सिंपल अप्रोच रखिए, मैंने जैसे कहा कॉम्प्लिकेट मत करिए, कोई 10-12 मैच बीच में मत सोचिए कि अच्छा मैं 10 मैच का ही रखूंगा फिर मेरा बढ़ जाएगा वॉलेट, फिर ये हो जाएगा वो हो जाएगा, क्योंकि end of the day fantasy is that kind of thing कि जब आपका समय खराब है, जैसे मैं एक टाइम पे आईपीएल 21 में 6 मैच सात में हार गया था, बैक टू बैक 6 मैचेस में हार गया। तो आप ऐसे मत सोचिए कि मैंने सिर्फ 5 मैचेस का बैकअप रख दिया वॉलेट में तो मेरा काम हो जाएगा, क्योंकि कभी कभार वो चीजें नहीं होती है। इवन दो एक रैरिटी है कि आप 6 या 7 मैच साथ में हार जाओ, बट आपको अपनी सेफ्टी का ध्यान रखना है कि जहां हो सके आप अपना जीएसटी बचा पाओ। यही मेरी प्रायोरिटी है एंड इसलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ just to explain that to you. तो ये हो गई बात कि कैसे आप जीएसटी बचा सकते हो, कौन से ऐप्स पे आप डिपॉजिट कर सकते हो, कहाँ वो आपको हेल्प करेंगे। ये हो गई एब्सोल्युटली वो बात। अब चलते हैं फैंटेसी की फ्यूचर की तरफ एंड क्या मुझे लगता है। ऑब्वियसली ये जो मूव है एक पूरी तरीके से किलर रहेगा for head to head and 3 members में भी रिडक्शन आएगा। हेड टू हेड में क्या होता है, मैंने पहले भी ये एनालिसिस आपको ट्विटर पे बताया था कि हेड टू हेड में जीतने के लिए, प्रॉफिट में रहने के लिए you need to win at least 7 out of 10 matches, जो क्लोज टू इम्पॉसिबल है। वाइल वही चीज जब आप 3 मेंबर्स खेलते हो तो वो 5 आउट ऑफ 10 हो जाता है एंड जब आप 4 मेंबर्स खेलते हो तो 3 आउट ऑफ 10 हो जाता है।
हेंस बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है कि आप अपनी भी लीग्स अब उसी गेम्स में शिफ्ट करो, अब आप वही लीग्स खेलो। मैंने MyMaster11 पे भी आपको दिखाया कि 5 मेंबर्स 1 विनर वाली लीग है। अगर आप मेरे जैसे हाई रिस्क ले रहे हो एंड अगर आप वो लीग 3 आउट ऑफ 10 टाइम्स भी जीत पाओ तो आपका प्रॉफिट हो रहा है। हेंस ऐसी टाइप में लीग में शिफ्ट करिए जहां आपको पता है आपको हर मैच ना जीतना पड़े। सस्टेनेबिलिटी एक बड़ा क्वेश्चन होगा ऐप्स के लिए, एज अब 28% GST भी भरना है एंड यूजर को 30% TDS भी भरना है। एंड एक्चुअली तो ये दोनों चीजें एंड में यूजर को ही भरनी है, GST भी एंड TDS भी। ये कुछ ऐप्स ने अनाउंस किया है कि वो भरेंगे GST, बट ये कब तक होगा इसकी भी कोई सर्टेनिटी नहीं है। हेंस जो हमारे कंट्रोल में है वो है अभी तक टिल नेक्स्ट वीक GST बचाना, तो हम जल्दी एक डिपॉजिट कर लेंगे, उसके बाद we can only see what will happen as TDS अब तक भरना है। एंड बहुत लोग ऐसे होंगे जो छोटे यूजर्स होंगे जो कहेंगे कि हमारे पास 500-600 से ज्यादा डालने के लिए वैसे भी नहीं है, तो ये जो आप कह रहे हो सर कि 20 मैच का बैकअप आप डालिए वो हम कर ही नहीं सकते हैं, जो टोटली अंडरस्टैंडेबल है। आप फैंटेसी में कोई भी अपने जरूरत के पैसे मत लगाओ, फैंटेसी वो वर्ड ही फैंटेसी है एंड जो रियलिटी है वो उससे काफी अलग है। तो हेंस जो आपका बजट है, जो पैसे आपको पता है कि अगर मैं 30 मैच या 20 मैच भी रो में हार जाऊं तो मुझे खराब ना लगे, ना वो मेरे नेसेसिटी के पैसे हो, ना वो मेरे घर के दवाई के पैसे हो। तो आप ये बात एकदम स्मार्टली सोच के चलिए कि अगर आपके पास वो अफोर्डेंस एंड बजट है तो ही आप वो पैसे डालिए। यूजर्स की ऑब्वियसली हेजिटेंसी बढ़ जाएगी, क्योंकि जैसे मैंने कहा, जैसे आपका डिपॉजिट का पैसा खत्म हो जाएगा प्री GST जो आपने डाला था, अगर आपका एक बहुत खराब फेज आ गया एंड आपके डिपॉजिट एग्जॉस्ट हो गए तो ऑब्वियसली यूजर्स को वो हेजिटेंसी बिल्कुल रहेगी to make a deposit again. तो वेरी अनसर्टेन टाइम्स, पता नहीं आगे क्या होगा, बट मैंने सिर्फ सोचा कि जो मेरा अप्रोच है एंड जो मैं सोच रहा हूँ इस बारे में वो आप सबको बता दूं, एंड फिर आप अपने हिसाब से अपनी स्ट्रैटेजी बना सकते हो। Please keep in mind that these games are habit forming and financially risky, तो अपने रिस्क पर खेलिए एंड अपना बजट एंड समझ बनाकर खेलिए। And like always remember to join us at the rate Fantasy Cricket Pro on Twitter and Telegram. I hope आप सबको ये कंटेंट पसंद आया एंड आपको यूजफुल लगा। प्लीज इसे शेयर करिए आगे अपने दोस्तों के साथ and remember to like and comment. जल्दी मिलेंगे एक और प्रीव्यू के लिए and thank you so much for tuning in.